नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में कब खुलेंगे स्कूल, कॉलेज और अभिभावकों को स्मार्टफोन देगी सरकार, इसके बारे में जाने पूरी जानकारी। तो इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, समय न गवाते हुए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आज आज के न्यूज़पेपर में जो न्यूज़ आई है उसमें बताया गया है कि 14 अप्रैल के बाद भी स्कूल कॉलेज खोलने के काम ही जो है वो चांस है। तो इसमें साथ ही में बताया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि शिक्षा मंत्री बोले ग्रामीण क्षेत्रों को छा, के छात्रों को तक पहुंचाएंगे ऑनलाइन स्टडी मटेरियल, अभिभावक अभिभावकों को जो है स्मार्टफोन तक देने की तैयारी में सरकार। तो शिक्षा मंत्री हमारे सुरेश भारद्वाज जी ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों के छात्रों तक जो है वो ऑनलाइन शिक्षा जो है स्टडी मटेरियल जो है वो पहुंचाएंगे। इसके लिए वो अभिभावकों को जो है स्मार्टफोन तक देने की तैयारी में है। तो इसमें बताया गया है चौदह अप्रैल के बाद स्कूल कॉलेज खुलेंगे, इसके चांस बहुत कम लग रहे हैं। यही वजह है कि सरकार ने शिक्षा विभाग को अब ग्रामीण क्षेत्रों के स्कूलों में छात्रों तक स्टडी पहुंचाने के बारे में कहा है। अब शिक्षा विभाग का फोकस है कि ग्रामीण क्षेत्र के अभिभावकों को भी ऑनलाइन सिलेबस इस्तेमाल करना आ रहा है या नहीं। इसके साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में सभी अभिभावकों के पास स्मार्टफोन हैं भी या नहीं, इस पर भी फोकस रहेगा। बताया जा रहा है कि अभी भी ऐसे अभिभावक ग्रामीण क्षेत्रों में हैं जिनके पास स्मार्टफोन ही नहीं है। ऐसे में सरकार ने निर्देश दिए हैं कि अगर आगामी परिस्थितियों को देखकर कर्फ्यू के समय को आगे के लिए बढ़ा दिया जाता है तो ऐसे में ग्रामीण क्षेत्रों के सरकारी स्कूल के छात्रों को कोई पढ़ाई पर जो है फोकस होगा। बता दें कि शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा है कि या तो अभिभावकों को स्मार्टफोन तक उपलब्ध करवाए जा सकते हैं या फिर शिक्षकों को आदेश दिए जा सकते हैं कि वे अपने नज़दीकी छात्रों को घर पर बैठकर कुछ घंटे पढ़ाएं। दरअसल शिक्षा विभाग ऑनलाइन स्टडी के अलग अलग तरीके अपना रहा है, जिसमें पहले से ही स्वयं सिद्ध पोर्टल सबसे महत्वपूर्ण है। कक्षा एक से जमा दो तक के छात्रों के लिए पोर्ट, पोर्टल पर पूरा सिलेबस मुहैया करवा दिया है। इसके साथ ही यूजीसी के निर्देशों के बाद कॉलेज व यूनिवर्सिटी में भी ऑनलाइन लिंक का इस्तेमाल पढ़ाई के लिए किया जाने लगा है। विभागी विभागीय जानकारी के अनुसार प्रदेश में जिस तरह की स्थिति बनी है, रही है, उसे देखते हुए सरकार शिक्षण संस्थान बंद रखने पर जो है वो विचार कर रही है। हालाँकि इस पर अभी कोई फैसला नहीं हुआ है, हो पाया है। कहा जा रहा है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो आगे भी स्कूल कॉलेज ही बंद किए जा सकते हैं। बता दें कि समग्र शिक्षा विभाग ने स्वयं सिद्ध पोर्टल पर भी सभी कक्षाओं का सिलेबस डाल दिया है। तो स्वयं सिद्धम पोर्टल नाम है। इसके अलावा जमा एक व जमा दो के छात्रों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने के लिए मकसद से भी प्रश्नोत्तरी तैयार की गई है। खास बात यह है कि केंद्र सरकार की ओर से भी ऑनलाइन स्टडी मटेरियल जो है उपलब्ध करवाया गया है, जिसमें ऑनलाइन दीक्षा पोर्टल पर अस्सी हज़ार किताबें कक्षा एक से जमा दो तक के छात्रों के लिए मुहैया करवाई गई हैं। N C R T C B S E का पूरा सिलेबस दीक्षा पर एम एच आर डी ने छात्रों की सुविधा को लेकर डाला है। तो शिक्षकों को नज़दीकी छात्रों के घर जाकर पढ़ाने के दिए जाएँगे आदेश। चौदह अप्रैल के बाद स्कूल खुले रहेंगे, इस पर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। अगर आने वाली स्थिति इस तरह की होती है तो ऐसे में ऑनलाइन स्टडी ग्रामीण क्षेत्रों में भी पहुँच सके, इस पर ज़्यादा फोकस रहेगा। ये हमारे सुरेश, शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा है। इसके बाद कहा है कि ई पाठशाला पर जो है मटेरियल जो है वो अपलोड कर दिया गया है। तो जो पोर्टल है ई पाठशाला, उस पर मटेरियल जो है वो अपलोड कर दिया गया है। तो इसमें बताया गया कि ई पाठशाला के वेब पोर्टल अठारह सौ छियासी ऑडियो पर भी एन सी आर टी ने अठारह सौ छियासी ऑडियो, दो हज़ार वीडियो, छः सौ पचानवे ई बुक्स, पाँच सौ चार फिलिप्स बुक्स ऑनलाइन उपलब्ध करवाई हैं। अहम यह भी है कि एम एच आर डी ने national repository of open education resource portal पर भी छात्रों के लिए स्टडी मटेरियल डाला है, जिसमें चौदह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस फाइल डाली गई हैं। वहीं चार सौ एक कलेक्शन, दो हज़ार सात सौ उनासी डॉक्यूमेंट, एक हज़ार तीन सौ पैंतालीस इंटरैक्टिव, सोलह सौ चौंसठ ऑडियो और दो हज़ार पाँच सौ छियासी इमेजेस, छः हज़ार एक सौ तिरपन तिरपन वीडियो अलग अलग भाषाओं में एम एच आर डी ने जो है वो डाली है। तो दोस्तों ये थी नोटिफिकेशन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। तो नोटिफिकेशन कुल मिला के ये है कि चौदह के बाद भी जो है स्कूल कॉलेज जो है वो खुलना मुश्किल ही लग रहे हैं, जिसके लिए ऑनलाइन स्टडी मटेरियल जो है सरकार ने बिल्कुल तैयार कर दिया है। पोर्टल तैयार किए गए हैं जिसमें कई बुक्स हैं, कई नोट्स जो है तैयार किए गए हैं। तो दोस्तों ये थी नोटिफिकेशन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।